व्यूअर्स जस्ट इमेजिन एक गलत डीएनए एक्सपेरिमेंट की वजह से 90 परसेंट ह्यूमंस खत्म हो जाएं। अब पृथ्वी पर पेड़ पौधे इतनी ज्यादा पॉइजनस होते हैं ना, जो इंसानों को मारकर जिंदा खा जाते थे। आखिर वो डरावना मंजर कैसा होगा ये तो जल्द से जल्द पता ही करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें Vesper नाम की एक लड़की दिखाई जाती है जो जानलेवा फॉरेस्ट में सीड्स ढूंढ रही थी। जैसा कि हमें पता है कि एक गलत एक्सपेरिमेंट के कारण पूरे अर्थ पे से आधी से ज्यादा पॉपुलेशन खत्म हो चुकी थी। अर्थ पर कोई भी जानवर तक नहीं बचता, खाने पीने के सारे साधन खत्म हो चुके थे। तभी भी Vesper इन सारी चीजों को बुलाकर सीड्स ढूंढते रहती है जिससे कि वो प्योर पौधे उगा सके और उसे खा सके। Vesper अपने फादर के साथ रहा करती थी। Vesper के फादर की पूरी बॉडी पैरालाइज होती है, इसीलिए वो चल फिर नहीं सकते। लेकिन Vesper का माइंड बहुत ही ज्यादा शार्प था, उसे बायोलॉजिकल चीजों पर एक्सपेरिमेंट करना काफी ज्यादा अच्छा लगता था। Vesper ने अपने फादर के लिए जनरेटर पर चलने वाली एक ऐसी मशीन बना ली थी जिससे कि वो जिंदा रह सके। एक दिन जब Vesper अपने घर पर आती है तब उसने देखा कि घर में चोरी हो चुकी है। चोरी करने वालों ने तो उसके फादर का जनरेटर भी खराब कर दिया था। जनरेटर ठीक ना होने की वजह से Vesper के फादर की तबीयत खराब होनी स्टार्ट हो गई थी। इसीलिए Vesper तुरंत अपने फादर के भाई जिसका नाम जोनस था उसके पास हेल्प मांगने चली गई थी। जोनस तो सिटाडेल नाम के एक सिटी वालों के लिए काम किया करता था। सिटाडेल में वो लोग रहते थे जो बहुत ही ज्यादा अमीर होते हैं। जोनस तो बच्चों को किडनैप करके उनका ब्लड निकाल लेता था और फिर उन्हें सिटाडेल के लोगों को बेचता था, जिससे कि सिटाडेल के लोग जोनस को बीज प्रोवाइड करते थे। Vesper जब जोनस को सारी बातें बताती है तब जोनस उसकी मदद करने के लिए रेडी हो गया था। लेकिन जोनस Vesper से कहता है कि उसे तुम्हारा ब्लड चाहिए और तभी वो तुम्हारे फादर की मदद करेगा। Vesper तो तुरंत इस बात के लिए रेडी हो जाती है। जोनस ने Vesper का ब्लड सैंपल निकाल लिया था और अब वो उसे दो दिन बाद आने के लिए कहता है। Vesper इस बात का विरोध कर रही थी क्योंकि उसके फादर दो दिन तक सरवाइव ही नहीं कर पाएंगे। लेकिन जोनस ने तो Vesper को बाहर निकाल कर फेंक ही दिया था। अब Vesper एकदम गुस्सा होकर जोनस के घर पर घुस जाती है। बहुत ज्यादा छानबीन करने के बाद Vesper को वो सारी बैटरीज मिल गई थी जिससे कि वो अपना जनरेटर स्टार्ट कर सकती थी। साथ ही साथ उसे वहां पर कुछ बीज मिलते हैं जिसे कि जोनस ने सिटाडेल के लोगों से लिया था। Vesper तो उन सीड्स को अपने पास रख लेती है। उसने तो तुरंत आकर अपने फादर की मशीन को ठीक भी कर दिया था। Vesper चाहती थी कि वो और उसके फादर सही सलामत सिटाडेल सिटी में पहुंच जाएं, क्योंकि वहां पर सारी फैसिलिटीज मौजूद थीं। Vesper ने तो एक छोटा सा रोवर बनाया था जिसमें से उसके फादर वायरलेसली बात कर सकते थे। एक दिन Vesper इसी तरीके से जंगल में घूम रही थी, तभी उसे अपने सामने एक लेडी बेहोश पड़ी मिलती है। उस लेडी को तो वहां पर मौजूद डेडली पेड़ पौधे खाते जा रहे थे, इसीलिए तुरंत Vesper ने उस लेडी को बचाया और उसे अपने घर पर लेके आ गई। होश में आने के बाद वो लेडी अपना नाम कैमेला बताती है। कैमेला Vesper को बता रही थी कि वो और उसके फादर एक स्पेसक्राफ्ट में बैठकर यहाँ पर क्रैश हो गए थे और अब उसे अपने फादर की फिक्र हो रही है कि वो सेफ है कि नहीं। दरअसल कैमेला के फादर एक आर्मी मैन थे, लेकिन जंग में घायल होने की वजह से वो अपना काम नहीं कर पा रहे थे। तभी सिटाडेल के सिटीजन्स ने उन्हें जान से मारने का हुक्म दिया था।
इसीलिए कैमला अपने फादर को लेकर उस सिटी से ही भाग गई थी। अब Vesper कैमला के लिए उसके फादर को जंगल में ढूँढने जाती है। उसे तो कैमला के फादर का स्पेसशिप मिल भी गया था, जिसके अंदर कैमला के फादर बहुत ही घायल अवस्था में पड़े हुए थे। तभी अचानक से Vesper के सामने जोनस आ जाता है, जो कैमला के फादर को पास जाकर देखने लगा था। जोनस को तुरंत पता चल जाता है कि ये लोग सिटाडेल के सिटीजन्स हैं, इसीलिए जोनस कैमला के फादर को पकड़कर मारने लगा था, क्योंकि जोनस सिटाडेल के सिटीजन से बहुत ही ज़्यादा नफरत करता था। Vesper जोनस को रोकने की बहुत ज़्यादा कोशिश करती है, लेकिन वो इसमें कर भी क्या सकती थी। अब जोनस को स्पेसशिप में एक दूसरा कपड़ा मिलता है, जिससे कि वो समझ गया था कि इस स्पेसशिप के अंदर कोई दूसरा भी पैसेंजर मौजूद था जो जंगल में कहीं भाग गया होगा। इसीलिए अब जोनस और उसके पूरे साथी दूसरे पैसेंजर यानी कि कैमला को पूरे जंगल में ढूँढने लगते हैं। अब Vesper एकदम उदास होकर कैमला के पास आ जाती है। Vesper ने कैमला को ये झूठ कह दिया था कि वो उसके फादर को ढूंढ नहीं पाई, इसीलिए कैमला थोड़े दिन तक वहीं पर रुक जाती है। धीरे धीरे कैमला Vesper के साथ एडजस्ट करने लगी थी। वो दोनों तो बहुत ही कम टाइम में फ्रेंड्स बन गए थे। कैमला ने Vesper से कहा था कि अगर उसके फादर मिल जाएँगे तब वो Vesper और उसके फादर को भी सिटाडेल सिटी में एंट्री दिला सकती थी, लेकिन ये डार्क सीक्रेट अभी तक Vesper को पता ही नहीं था। Vesper तो कैमला को अपनी बायोकेमिकल लैब दिखाती है, जिसमें कि वो सीड्स के ऊपर काम किया करती थी। साथ ही साथ Vesper कैमला को एक बुक दिखाती है, जिसके अंदर अलग अलग जानवरों के चित्र बने थे। दरअसल कुत्ता, बिल्ली और भी सारे पालतू जानवर सिटाडेल सिटी में ही मौजूद होते हैं, क्योंकि वहाँ के अलावा एनिमल्स का पूरा एग्जिस्टेंस खत्म ही हो गया था। ये बात सुनकर कैमला काफ़ी ज़्यादा चौंक जाती है। कैमला ने भी Vesper को सिटाडेल सिटी के बारे में एक बात बताई थी। दरअसल अब सिटाडेल के सिटीजन्स ने बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ करके कुछ ऐसे आर्टिफिशियल इंसान बना लिए थे, जिन्हें की जक्स कहा जाता था। ये जक्स इंसानों की तरह सारे काम करते थे, इसीलिए सिटाडेल्स के जो लीडर्स होते हैं वो असली इंसानों को सिटी से बाहर निकाल रहे थे, क्योंकि जक्स उनके लिए नौकरों की तरह काम करने के लिए रेडी होते हैं। ये सब सुनने के बाद Vesper कैसे भी सिटाडेल सिटी वालों से कांटेक्ट करना चाहती थी, लेकिन इसके लिए Vesper को ट्रांसमीटर की ज़रूरत पड़ेगी, इसीलिए Vesper ट्रांसमीटर चुराने के लिए जोनस के घर पर चली जाती है। तभी अचानक से Vesper ने देखा कि जोनस उसके रोवर में कुछ गड़बड़ी कर रहा है। Vesper तुरंत अपने फादर के रोवर को लेकर भागने लग जाती है, पर तभी Vesper का वो रोवर खराब हो चुका था, वो तो प्रॉपरली उड़ भी नहीं पा रहा था। अब Vesper तुरंत कैमला के पास आकर रोने लग जाती है, क्योंकि उसे कुछ समझ नहीं रहा था कि वो क्या करे। इसीलिए अब वो कैमला के साथ एक लेक के पास चली जाती है। Vesper ने कैमला को उसके मरे हुए फादर से मिला दिया था। कैमला अपने फादर को इस हालत में देखकर बहुत ही ज़्यादा रोने लग जाती है। वो समझ ही नहीं पा रही थी कि उसके फादर को किसने मारा। Vesper कैमला को संभालने जा ही रही थी, तभी उसने कैमला के पीछे कुछ अजीब सा देखा। ये निशान सिटाडेल के आर्टिफिशियल ह्यूमन यानी कि जक्स के बॉडी पर लगाया जाता है। और अब Vesper समझ गई थी कि कैमला और उसके फादर एक आर्टिफिशियल ह्यूमंस हैं, जो सिटाडेल सिटी से अपनी जान बचाकर भागे हैं। Vesper इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, क्योंकि उसने कहा था कि वो Vesper और उसके फादर को सिटाडेल सिटी में एंट्री दिलाएगी। Vesper कैमला से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है।
Vesper ने तो कैमिला को यहाँ से चले जाने के लिए कह दिया था। Vesper तो अपने फादर के पास आकर ये सारी चीजें बताने लग जाती है, लेकिन Vesper के फादर इन सारी चीजों में कैमिला की कोई भी गलती नहीं बताते, क्योंकि अगर कैमिला की जगह पर और कोई भी रहता तब वो अपनी जान बचाने के लिए यही करता। अपने फादर की बातें सुनने के बाद Vesper तुरंत कैमिला के पास चली गई थी। वहीं दूसरी तरफ कैमिला अपनी गलतियों की वजह से खुद की जान लेने जा रही होती है। तभी Vesper तुरंत कैमिला के पास आकर उसे ये करने से रोक देती है और अब वो कैमिला को यहीं पर रहने के लिए कह रही थी। Vesper ने ये डिसाइड किया कि वो कैमिला के बॉडी पर research करेगी और उसकी मदद से पौधों के सीड्स को अनलॉक करेगी, क्योंकि जिन पौधों के सीड्स Vesper को जोनस के घर से मिले थे उन सभी को वन एंड ओनली सिटाडेल के सिटीजन ही ओपन कर सकते थे। Vesper तुरंत कैमिला के बॉडी पर research करना स्टार्ट कर देती है, लेकिन यहाँ पर भी कैमिला के सिस्टम पर लॉक लगाया गया था, जिसकी वजह से Vesper अपना एक्सपेरिमेंट आगे नहीं बढ़ा सकती थी। तभी कैमिला Vesper को एक बात बताती है। उसने कहा कि उसके फादर ने ये बताया था कि एक अच्छा म्यूजिक किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की ताकत रखता है। कैमिला तुरंत अपने फादर की सिखाई गई धुन बजाने लग जाती है। तभी Vesper ने ये नोटिस किया कि उस गाने की वजह से कैमिला के सिस्टम पर जो लॉक लगा हुआ था वो धीरे धीरे हटते जा रहा होता है और अब थोड़ी देर में ही कैमिला का पूरा सिस्टम अवेलेबल हो चुका था। Vesper तुरंत उनके ऊपर research करना स्टार्ट कर देती है और अब वो कैसे भी करके एक ऐसा एंटीडोट बना रही थी जिससे कि वो पौधों के सीड्स को भी अनलॉक कर सके, और अगर ऐसा हुआ तो अर्थ पर चारों तरफ फसल वापस उग जाएंगी। लेकिन शायद से उन दोनों का लक अच्छा नहीं होता। कुछ ही देर बाद Vesper के घर जोनस आ जाता है, जिसने कि कैमिला को देख लिया था और उसे तो इस बात का अंदाजा भी हो जाता है कि कैमिला एक जग है। जोनस तो तुरंत कैमिला को पकड़कर मारना चाहता था, लेकिन Vesper भी कैमिला को बचाने के लिए वहां पर आ जाती है। कैमिला और Vesper दोनों साथ में मिलकर जोनस को हरा कर रोक देते हैं और अब Vesper जोनस से ये कहती है कि अगर वो कैमिला के बारे में किसी को भी नहीं बताएगा तब वो उसे अनलॉक किए गए सीड्स देगी, जिससे कि जोनस पौधे उगाकर अपने लोगों का पेट भर सकता था। जोनस तुरंत ही इस बात के लिए मान जाता है, लेकिन जोनस ने तो बाहर आने के बाद सिटाडेल के सिटीजन्स को इस बारे में इन्फॉर्म कर दिया था कि कैमिला यहाँ पर आकर छुपी हुई है। Vesper और कैमिला को भी इस बात का तुरंत ही पता चल गया था, इसीलिए Vesper तुरंत बनाए गए एंटीडोट की मदद से सीड्स को अनलॉक करने लग जाती है। लेकिन कुछ ही देर में Vesper के घर के अंदर जहरीली गैसेस फैलने लगी थी, यानी कि सिटाडेल के सोल्जर्स यहाँ पर आने वाले थे। Vesper के फादर उसे समझाते हुए ये कहते हैं कि अगर उन लोगों को कैमिला मिल भी गई तब वो सब Vesper को भी नहीं छोड़ेंगे, इसीलिए Vesper के फादर उन दोनों को तेजी से जंगल में भागने के लिए कह देते हैं। Vesper अपने फादर की बात मानकर कैमिला के साथ जंगल में निकल गई थी। थोड़ी देर में ही सिटाडेल के सोल्जर्स वहां पर पहुंच जाते हैं। उन लोगों ने तो सबसे पहले जोनस के सर में गोली मार दी थी और अब सोल्जर्स Vesper के फादर के पास पहुंचते हैं। Vesper के फादर को क्या करना है ये उन्होंने पहले से ही प्लान कर लिया था। दरअसल Vesper के फादर ने अपने उस रोवर को सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड पर डाल दिया था, जिससे कि जब वो सोल्जर्स अंदर आ जाते हैं तब रोवर के अंदर एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट हो गया था, जिसमें Vesper के फादर के साथ साथ सारे सोल्जर्स मारे गए थे। Vesper जब ये धमाका देखती है तब वो समझ गई थी कि उसके फादर मारे जा चुके हैं, लेकिन कैमिला तो Vesper को वहां पर जाने से रोक रही थी और अब कुछ सोल्जर्स उन दोनों के पीछे भी आने लगते हैं। कैमिला और Vesper लगातार खतरनाक जंगल के अंदर जाते ही रह रहे थे, क्योंकि जंगल के अंदर बहुत ही खतरनाक पेड़ पौधे थे जो इंसानों का शिकार किया करते थे।
यहाँ कुछ सोल्जर्स को तो उन्हीं खतरनाक पेड़ पौधों ने पूरा अटैक करना स्टार्ट कर दिया था, जिससे कि कैमला और Vesper को भागने का मौका मिल जाता है। लेकिन अब उस जगह पर सिटाडेल के और भी ज्यादा सोल्जर्स आ गए थे, जिन्होंने पूरे जंगल को घेर लिया होता है। तभी कैमला Vesper को कह रही थी कि ये सारे सोल्जर्स यहाँ से जाने नहीं वाले, इसीलिए अच्छा यही होगा कि मैं उन सभी को सरेंडर कर दूं। Vesper ये बिल्कुल नहीं चाहती थी कि कैमला उन सोल्जर्स के साथ जाए, लेकिन कैमला के हिसाब से इसी में भलाई थी। कैमला Vesper को बचाने के लिए उसे किस कर देती है, जिसे कि Vesper बेहोश हो गई थी। और अब कैमला डायरेक्टली उन सोल्जर्स को सरेंडर करने के लिए चली जाती है। शायद से वो सोल्जर्स कैमला को लेके जाकर डिसमेंटल कर देंगे। थोड़ी देर बाद जब Vesper अपनी आंखें खोल रही थी तब वहां से कैमला और बाकी सोल्जर्स जा चुके थे। Vesper का इस दुनिया में अब कोई भी नहीं था, इसीलिए वो डिसाइड करती है कि अनलॉक किए गए सीड्स की मदद से वो अर्थ के चारों तरफ हेल्थी पेड़ पौधे उगा देगी। और अब एक बस्ती में आकर Vesper ने वो सारे सीड्स चारों तरफ फैला दिए थे, जिससे कि आने वाले टाइम में वहां पर पेड़ पौधे उगेंगे और हमारा अर्थ वापस से नॉर्मल हो जाएगा। इसी तरीके से हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। दरअसल इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हम इंसानों को प्रकृति को देखकर ही चलना पड़ेगा। हम टेक्नोलॉजी के मामले में जितने ज्यादा एडवांस होते जा रहे हैं उतना ही इन्वायरमेंट का केयर करना भूल गए हैं। लेकिन अगर कुछ सालों में ये सारी चीजें चेंज हो गई तब हमें इस कहानी जैसा फ्यूचर देखने की नौबत ही नहीं आएगी। आपको इस स्टोरी से क्या सीखने मिला comment सेक्शन में बता देना। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके के साइंस फिक्शन और स्टोरीज लेकर आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।